देखिए बहुत सारे लोग ये सवाल कर रहे हैं कि इम्तियाज जलील मुंबई से क्यों लड़ना चाहते हैं करके मैं आज आपको उसकी वज़ा बताना चाहता हूँ कि कुछ दिन पहले मुंबई के मीडा रोड के अंदर एक मैटर हुआ और वहाँ पर सिर्फ गुंडा राज कैसा होता है किसी राजय के अंदर पुलिस का इस्तमाल प्रशासंक का इस्तमाल सरकार का इस्तमाल करते हुए और गरीब लोगों के जो तुकाने तोड़ी गई जो 20-20 साल से 30 साल से महां पर चोटा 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 काल Commun radio कर रहे थे उसकी वो रोजी रोटी का जरिया है तो बुल्डोजर के जरिया तोड़ा गया तो मेरे मन में एक सवाल आया था कि इतनी बेबसी क्यों है क्या वजा है कि मुंबई जैसे इतने बड़े शहर के अंदर लोग आवाज उठाने के लिए तयार नहीं है वो नेता जो कॉंगरेस के साथ जुड़े हुए है जो आजीद दादा की अंसीपी के साथ जुड़े हुए है जो शिफ सेना के अंदर भी गए हुए है वो नेताओं की बेबसी क्या थी कि वो लोग आवाज उठाने के लिए तक तयार नहीं थे मेरा रोड की उस घटना के उपर भाजब के छोटे मोटे चिलर नेता आके वहाँ पर किस तरह की भाशा का इस्तमाल कर रहे थे तो मेरे मन में ये सवाल आया था कि आखिर वहाँ पर इतनी बड़ी तादाद के अंदर आपकी खावम अगर रहती है इतने सारे लोग वहाँ पर हख, इंसार, सचाई और लड़ाई की बात करते है तो वह खामोश क्यूं थे तब समझ में आया है कि जो मुसल्मान MLS थे वो उद्धो ठाकरे के साथ जुड़े हुए है तो उसको नाराज नहीं कर सकते है जो जीद तादा के साथ जुड़े हुए है वो एकनाशिंदे और भाजब के साथ लगे हुए है तो वो उनको नाराज नहीं कर सकते है तो बहतर ये था कि खामोश बैठो करके और वहाँ पर वो बेबसी देखने के बात मुझे ऐसा लगा कि नहीं बंबई में जाना चाहिए और बंबई के अंदर इन जितने भी मजलूम है जितने भी परेशान लोग है उनके लिए एक आख़त बंकर खड़े रहना है करके इसका मतलब ये नहीं है कि मैंने फैसला लिया है मैंने असस सहाब को ये प्रस्ताओ दिया हूँ कि सहाब क्यों नहीं हम वहां पे अपनी खिसमत आजमा सकते हैं क्योंकि जब हम औरंगाबाद में खड़े हुए थे तो औरंगाबाद में भी 2019 के अंदर कहीं सारे दिगज़ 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 लोग थे अरे कहां से आता जीता क्या नहीं जीता कौन देता वोट ऐसा यही भाशा करते थे लेकिन आजम्दुल्लाह जीत क्या आए थे आगे भी अगर हमारे खिसमत में रहेगा तो बिल्कुल वहां से भी खिसमत आजमाई जा सकती है महाराश्चा के अंदर बनता जा रहा है उसे देखते हुए आप यह समझ लेजेगा कि एलेक्शन का आय आय तक कितने नेता कहां-कहां पर उडिया मारने वाले हैं कहां-कहां पर कुजने वाले हैं यह आप हर रोज देख रहे हैं तो आपका इन हमारी नजरों के सामने आ रही है कि जहां पर हमको ऐसा लगता है कि यह तो समीकरन पूरा बदल गया है हम वहां पर जा सकते हैं करके तो ऐसी कुछ तो एक लोगों के अंदर एक इंट्रेस्ट है उनको भी मालूम है कि अगर वहां पर कोई मजलुमों की जो परेशान हाल है जिनके ओपर बुल्डोजर चलाया जा रहा है उनके लिए अगर कोई आवाज उठा सकता है तो वो सिर्फ एमाएम उठा सकती है इस वज़े से उनक के अंदर भी एक नया जो शुमंग पैदा हुआ है लेकिन यह सब इस बात के उपर निर्फर करेगा कि बैरिस्टर असरतीन अवेसी सहाब क्या फैसला लेते हैं अगर वो कहेंगे कि नहीं इम्तियाज औरंगाबाद से नहीं तुमको नांदेर से लड़ना है तो अगर उनन कि अपने आपको पार्टी भी तो डिफरेंस कहती थी लेकिन बीजेपी के जैसी घटिया राजनीती मेरे हिसाब से हिंदुस्तान में पिछले 75 सालों के अंदर किसी नहीं किया है किसाम दाम दंड हर चीज़ का इस्तिमाल करके हमको सबताने कैसा आने का है दोबारा यह सब ह प्रेंद्र मोदी साहब को समझता था कि यह बहुत दूद का धुले है करके लेकिन उनका भाशन जब मुझे याद आता है अजित दादा को लेने से पहले तो मुझे तो मालूम था कि अपने भाशन के अंदर कहा था कि सतर हजार करोड का गोटाला सिंचन घोटाला बैंक घ घोटाला खनन घोटाला यह मोदी जी के शब्द है तब उन्होंने देश को बताए कि यह सकतर हजार करोड रुप्ये के घोटाले के अंदर यह है और चार दिन के बाद उनको बोले कि इदर आव मेरे पास पार्टी के अंदर आते होंगे तो आ जाओगा के लिए फॉरण उ जाओगा कि मेरे साथ में बैठे हो हम दोनों साथ में बैठे कुछ मीडिया वालों को बुलाएंगे और सामने बात हो जाएंगी किसने क्या किया है किसने क्या नहीं किया है करके भाशनों के अंदर तपर दे सकता हूँ जबान मेरे मूँने है तो उनसे अच्छी जबाद पर दोनों मंत्रियों को बिठा दी जगा साथ की अंदर और हिसाथ में इस हैं बता दीजेगा मेरे को आपकी जगह आपका दिल और आपका समय कर जब सन अब पर Pack किसी एक शक्सित नहीं चालती है कोई ना कोई तो रहेगा